आप हमको अंडर्स्टैंड तो कीजे भरान मैं क्या अंडर्स्टैंड करूँ यही के तुम मेरे लिए स्टैंड नहीं ले सकती हम आपको अपना मजबूरी बता चुके हैं अब हम जा रहे हैं प्रीज किश्वर ना जाओ वैसे भी तुम इतने महिनों बाज शकल दिखाती हैं हमरे ममी हमका बहुत यकीन से पाली हैं हम उनका दल नहीं तोड़ सकते यही वज़ा है हम आपके साँ कहीं जाते नहीं हैं और जितना हमरे ममी को हम पर मान है उतना हम को आप पर है अब देखना यह है कि किसका मान बचता है यार क्या अगरू बात नहीं करूँगा तो मान जाएगा और बात करूँगा तो पिर जान भी चली जाएगी और किते पास गया मैं हम में हमको मुन्नी के रिष्टे का सुनके बहुत खुसी हुआ है अरे खुसी कूँ नहीं होगा वही तुम्हरा अपना आगे भी तो बेटी है ने इलो खाओ गुलाब जामन नहीं है हमको बहुत पसंद है अरे था ने गुलाब जामनू खा गई संसाथ वही रिस्ता लगाई है ने यह अपना संसाथ यह लगाए रिस्ता अब सब लोग तो एक जैसा नहीं होता ने बाद लोग तो अपना अजीज होके भी हात नहीं खामता और बाच पड़ोसी अपना महलेदारी को बहूत बड़ा बात समझते हैं अचलो खाओ यह मिठाई खतम करो जी जी खा रहा है जम्री बावी यह संसाथ के खांदान में किसको रिस्ता दिये पगला अगई है का हम जांगे लड़की का रिस्ता लेके ओ आई थी इदर हमरा घर में रिस्ता लेके उखाओ ने खतम करो खा रहने आये तो थे पर लड़का नहीं था लो इका बात हुआ मुनी भाजी आखे पूरा लाइप का मामला है लड़का दिखाना चाहिए आपको पसंद आना चाहिए ने पर जिसे पसंद करना था कर लिए अब आगे नसीब का मतलब मतलब आप पसंद कर चुके हैं उभी बिना देखे हम्रा मतलब है अम्मा पसंद कर लिये है न वही हम्रा लिये काफी है तुम बता ओ लड़का की पिक्चर देखी हो नहीं नहीं अरी, इका बात हुई अन्वरी आइंटी तुमको अभी तक पिक्चर नहीं दिखाई नड़के का वही आप वाला बात मुन्नी बाजी कि मम्य देख लिए वही काफी है अरे, अरी, इका बात हुई एकदम से रो दी हो तो अरे, अरे, छोड़, छोड़, देखो अच्छा खांदान है, अच्छा लड़का है फिर अमरीका जाओगी ओ, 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 फिल्मों में नहीं देखे हो अमरीका किता प्यारा देखता है हाँ, चलो चुप हो जाओ ओ, मेरी गुडिया रानी, बस बस अच्छा ही बताओ, जब राना बाजी का बहु बनोगी तो उकी तरण मगरूर तो नहीं हो जाओगी बुन्नी बाजी अरे, बोलो ना अब काहे चुप हो गए हैं हाँ, चले, हस दीजे ए, मुस्कुराईए देखाए अल्ला सक्के जाए अब प्यारे लगते हैं कामरी बाबे आप बताए नहीं हो समसाद के खांदान को तो हम सब को जानते हैं अरे, वो का कहते हैं समसाद जो है ना उनके दूर का देवर है उनका बहन जो है उनका पढ़ाती है स्कूल में अच्छा, स्कूल टीचर है लड़का करता का है लड़का बहुत अच्छा है, कमाओ है उनका दुकान है लालू खेत में बुरका का बुरका का दुकान है अरे, समसाद का खाला सास का लड़का है अरे, कमरी भाबे का कर रही हो, यह लोग अच्छा बस बस अब कोई बत्सुग्दी का बात ना करना अन्वरी बिठाई खाओ और हमनी मुन्नी के लिए दौा करू कित्ता जल्दी खतम कर ली से कि यह कुटा लड़का लोग हमको लू को मैसेज करते हैं जैसे हम 16 साल के हैं आगर हमको मैसेज आ जाए ना जिनके डैडी को ऐसा मैसेज करूँ कि घर नहीं आना पागल करती है मेरे को कुछ बहना ही क्या बोले किस्वर एक्टो पान लाके दोगे अधरे मंमी आख्रिब मीं आख्री भॉक अनसा तुम्हे भोया कि माँ छा लै थे ने अदे भाइया नहीं लाए है वे तो पांधन पाहला ही का पराया चलो कोई बात कि भूल जाते हैं सारा दिन दफ्तर में खून जलाते ले आएंगे तुम एक खून लगा दिये कि थाप हाथ ने लगाना लड़का लोग लूप का मेसेज कर रहे हैं मुझे हेलो सलाम वालेकूर राना बाजी कैसे हैं कल इतने जल्दे मंग नहीं नहीं जैसा आपका खुशी हम तो इस सोच रहते हैं कि इतना ज्यादा इंतजाम कैसे होगा हां बोले मुबारे को राना दिया इतने अमीर होके तो सुरुपे का लोट ने कराते हैं आरे किस्वर हम बहुत खुश है हमारी किस्वर उरंगी टुनवा की लेड़ी डूना बन रहा है तो आपने भाईया को फोन लगाए दियो ना एक गुटनी उस दे दियो कि तुम्रा लाडली का मांगनी हो रहा है हाँ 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 हम लड़का देखने जा रहे हैं हम कह रहे थे कि अगर टाइम है तुम्रे मियां के पास तो उन भी आजाए उन नहीं आएंगे चुप तुम्री बहंद सुन लेगी का है हम दरते हैं का उसे हम जानते हैं नौसाद नहीं आएंगे का है चंदा बिचारी को तंकर रही हो चंदा हम तुमको थोड़ा देर में फोन करते हैं हाँ हमको पता है उन नहीं आएंगे का हो गया तुमको बहुत दिमाग जो है तुम्हारा तेल में पड़ा पकोड़ा की तरह तलतला रहा है का कहें हम कुछ नहीं कहें हैं चंदा नौसाद से पुछेंगी नौसाद उनको सौ जूते ताने मारेंगे आएंगे फिर भी नहीं चंदा तुमरी बहन है नौसाद हमरा दामाद है उसको ऐसा छोड़ तो नहीं सकते ने छोड़ सकते काहीं नहीं छोड़ सकते हमारे तो दिल में आता है कहला चंदा उस हराम खोर नौसाद को छोड़ दे घरता मारेंगे ना तुमरा मूँ चपल जैसा हो जावेगा अम्मा सुन लो ए नौसाद है ना उसको हमाई साधी उदी के मामने से बिलकुल दूर रखो समझी अपनी उगली उस तारफ करो जाके दाल चड़ाओ भूग लगा है हमको बेटी थोड़ी कुक पाइदा किये थे खाना बनाते रहो सा रहो ना साधी कर आएंगे ना हमको इस घर से निकालेंगे ना साथ कम बखर दे वेरत कर देखा किस्वर के लिए हम कुछ ज्यादा नहीं कर पाएंगे अरे ज्यादा नहीं करना बाबू साथ वाले घर से कमरी बाबी और मुंदी को बिलाएंगे सामने बाले घर से नूरन को बलाएंगे और समसाथ को जरूर बलाएंगे काहे इतना सारे लोग को बला रही है काहो के किस्वर चलो अपने कमरे में जाओ हमें गर्ज के ज्यादा इंटरफेरांस पसंद नहीं है तो हम का बोलना चाह रहे है ममी अरे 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 इस वर का हो गया का है गुस्टा खा रहे हो भई है तुम तो हमारी गुडिया हो ने तुम जो कहोगे वैसा ही करेंगे क्या धूमधाम चाहिए हाँ तो फिर वैसे ही हो जाएगा तुम जो कहोगी वैसा ही करेंगे अब आप हमको अच्छे अच्छे सब को समझा दिए हम लिस्ट बना देंगे बता हमेंगे अब जाओ कागज पैंसल लेकर आज़ा अरे जाओ ना जाओ ना जाओ ने क्या क्या आइटम करना है अरे हम को बताएंगे हम क्या खाना पकाने वाले हां बागान का भरता जरूर बनाएंगे ने बसंद पुर्गे चोर कर लेंगे प्रिव देखे लेंगे पर शरीली अंख मारे अमसिंको बरिया साली तुमके जल अंख मारे नोट हजारों के फुला थुटा कराने आई हस्मी की दीले से बेडी दिलम चलाने आई जितनी चमेले छुपके करेंगे करेंगे लाला रिमोर्ट को हाँ भाई किस्वार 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 इंकल का का रहे है कुछ नहीं पीस टीवी धून रहे मिली नहीं अंटी लोग का है वो अंदर है जाओ साबस जाओ अंटी अंटी वुजू करेंगे अंटी वुजू करेंगे यह तुम्रा आंटी और कम्री भावी का एक ही हिसाब है इतना जल्दी फटा फट रिष्टा तेक है कि इतना जल्दी ते कोई आसमेस बें नहीं करता है किस बर तो अभी छोटा है ने और हम तो बाबू से दो साल छोटे हैं अम्मा को हमना फिकर लग गया था ने ओली कम्री भावी परिशान थी तुम को सौक नहीं का साधिका किस लड़की को सौक नहीं होता ना इंकर पर हम तो अभी इंतजार कर रहे थे का है बेटा किसका बेट करना था हम चलते हैं वो अम्मा बोली थी जल्दी आजाना है अरे ऐसा कहा हवाई घोड़ा पर सबारो के आगई हो अपने आंटी से दो मला भी थी तुम हम फिर मिलनेंगे इंकर हलो हम बोल रहे हैं आपका किस वर हलो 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 हम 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 या अल्ला हम पर रहम करना या अल्ला मेरी बेटी का सारा काम अल्ला मेरी अल्ला मेरी अल्ला आम साधी होती के बात में सैड़ वेट हो जाता है अभी एक्दम मंगनी कर रहे है उदास हो गया अल्ला अल्ला करे ऐसा ही हो आरे बिटवा तुम टंसन काहे ले रहे हो देख ले ना एकदम जो फैसल आ जाएंगे ने किस वर कितने खुश हो जाएगी इसके मूपर चमक आ जाएगी यह चाहाने लगेगी यह अल्ला हमरे फैपली पे रहे हैं करना माने का हम तुमरा से भेत मांगरा है रहा हमका कि बच्चे लोग एकत्म परेशान हो जाते हैं तो ही हम पर रहा हमकरा वे देखते हैं के सुर क्या कर रहा है तुमरा नो चड़ा है का ने वह तुमराइगी या आल्ला आई आए करना करना आ मुन्नी, हम तुम को हजार बार बोले हैं कि कपड़ा जो तुम सुबा छट पे डालती हो, साम को ले के आ जाये करो पर तुम हमरी एक बात नहीं मानती का? का बात नहीं माने? इक कपड़ा को छोड़ो हमरा मर्जी नहीं थी तब भी हम उस समसाद बाजी के देवर से हाँ किये नहीं किये? बताओ, किये नहीं किये? ए बेटी, ऐसे काहे को पलट जाती है हम तो एक बात को देती काहे एक बात किये थे हर बात का इलजाम तुम हम को ही देती जैसे सब कुछ हमरी मजा से हो रहा है हम तो तंग आ गए ना तुम कुछ ना हम कुछ का बाए ना? जा अरे हमरी बेटी काहे जरा जरा सी बात पे बर्सात का चड़ी लगा देती हो कि मामले में तुम बिल्कुल अपने अभबा पर गई है बात बेबात उनका आखें डबडबा जाती थी बात बेबात भड़क जाते थे हमरी बच्ची बस खामोस हो जा तुमको का सुनाया हैं तुमने बात की स्टोरी बताया है कैसा उस राद तुम्रे अभबा हम से बोले कि हम अपना सीना पे गोली खा लेंगे पर तुमको और तुम्री बच्चीयों को आँच ना आने देंगे कैसा अपना वादा पूरा की है हाँ बस इसी बात पे तो हम अभबा पे नहीं गए हम अपना कोई कहा पूरा नहीं कर सके हैं का हो गया कुछ जलू रहा है हाँ हमरा दिल जल रहा है उससे दुआ उट रहा है जैसे ओम सांतियों में उस सारुखान के दिल से दुआ निकलाता एक चुटकी सिंदूर के कीमत तुम का समझोगी अम्मा साडी हाँ सारी पहन गई सिंदूर लगाते तोका मत करो हमरा साडी जली अरे का उल्टा टाइम पे अपने मलहू संबा को यास की हो हमारी इतनी महीं की साडी हम जल गई जाब हम का करेंगे अरहाज करेंगे हम करेंगे अरहाज कर दो जाए बाबू अरे का है मम्मी सब वो गए ने हैं आदेखनी जाके बाबू अल्ला तुम को खूश रखे तुम अपनी बहान के लिए बहुत की हो बहुत की हो इंसालाब उसकी साधी इज़त से हो जाएगी इंसालाब इंसालाब वो ममी का विटा हम पूछ रहे थे के राट ठीक तो गुजरी ना मतलब निन आ गए थी आपको अरे कहां सोए हम सारी रात ये सोचते रहे कि सुबा के ये इंतजामाद कैसे हो गए तुम सोए कहा हां ओही तो कह रहे थे हम पता नहीं है आप रात को ठीक से सोई भी हैं कि नहीं हम तो जाग रहे थे तुमरा डैडी ऐसे भर भर का खुराट ले रहे थे जैसे किसी मस्जद क पेकर खराब हो गया हो अच्छा और कुछ नहीं हुआ और का होगा सारी जिन्दे के तो तुम लोगों का फिकर नहीं हुआ अब का होंगे अब अधिक अनवरी